हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने चैनल The Real Report में। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे अम्लपित्त मिश्रण के बारे में, amlapitta mishran suspension. तो दोस्तों, आज आपको इसके बारे में संपूर्ण माहिती बता दी जाएगी। और दोस्तों याद रखिएगा, The Real Report चैनल संपूर्ण माहिती सचोट मार्गदर्शन के साथ ही आपको प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अम्लपित्त मिश्रण, अम्लपित्त का सीधा मतलब होता है एसिडिटी, और एसिडिटी का उपचार के लिए यहाँ नाम दिया गया है अम्लपित्त मिश्रण, जो एसिडिटी में बिल्कुल कारगर काम करती है ये दवा। तो दोस्तों, आज हम बताएंगे कि अम्लपित्त मिश्रण लेने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होंगे, अम्लपित्त मिश्रण लेने का सही समय क्या है, अम्लपित्त मिश्रण लेने की सही मात्रा क्या है, और इसे लेने का सही तरीका, मतलब आप किस तरीके से इसको आपको कंज्यूम करना है, लेना है, और किन-किन लोगों को खाना चाहिए और किन-किन लोगों को नहीं लेना चाहिए, ये संपूर्ण माहिती आपको इसी वीडियो में दी जाएगी। तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, मैंने भी यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस देखे हैं जहां पे लोग आधी अधूरी डिटेल्स आपको माहिती प्रोवाइड करते हैं, जो इतनी मतलब प्रॉपर आपको कंफ्यूज कर देगी, मतलब आपको ठीक से समझ नहीं आएगा। तो चलिए, हम उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो में आपके सभी सवाल का जवाब पूरी तरह से मिल जाए। तो दोस्तों, अम्लपित्त मिश्रण एक आयुर्वेदिक दवा है जो धूतपापेश्वर कंपनी इसे बनाती है। दोस्तों, ऐसे तो बहुत कंपनी इसे बनाती है, लेकिन धूतपापेश्वर कंपनी जो ब्रांड है उसका जो रिज़ल्ट है सबसे अच्छा और बेहतरीन है। तो हम भी आपको वही सलाह देंगे कि आप इसी ब्रांड का परचेस करें, क्योंकि बाकी लोगों को बहुत अच्छा रिज़ल्ट इससे मिला है। तो मैं आपको बता दूं, अम्लपित्त मिश्रण आपको किन किन चीज़ों में फ़ायदा करेगी। जिन लोगों को खाने के बाद अपच होती है, उल्टी होती है, जी मचलता है, गैस्ट्राइक प्रॉब्लम होती है, जैसे कि डकार आना, पेट में पेट फूल जाना, इन सारी प्रॉब्लम्स के अंदर आप इसे ले सकते हैं। कुछ लोगों को सिर दर्द करता है, बोलते हैं कि आ, सर में भारीपन हो जाता है क्योंकि गैस छाती में चढ़ती है, इसीलिए घबराहट होती है, सिर में चढ़ जाने से सिर घूमता है। ये सारी प्रॉब्लम्स गैस की वजह से होती है। और मेन प्रॉब्लम यही है कि खाना ठीक से पचता नहीं है, इसीलिए वो गैस बनाता है। तो ये अम्लपित्त मिश्रण इसमें बहुत ही कारगर रिजल्ट आपको देगी। अभी हम आपको बताएंगे अम्लपित्त मिश्रण खाने का सही समय क्या है। तो मैं आपको बता दूं, ये आप तीनों टाइम ले सकते हो। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप सुबह, दोपहर और शाम तीनों टाइम ले सकते हो, ठीक है। और आपको अम्लपित्त मिश्रण का सही डोज क्या है, कितनी मात्रा में आपको लेना है, तो अगर आप एडल्ट है तो आपको 10 एम एल लेना है पानी के साथ, खाने से पहले। याद रखिएगा, खाने से 15 मिनट पहले आपको 10 एम एल लेना है। सुबह नाश्ते से पहले ले लीजिए, दोपहर के खाने और रात के खाने से पहले आप ले सकते हैं 10 एम एल, अगर आप एडल्ट हैं तो। और खाने का सही तरीका तो मैंने आपको बता दिया कि आपको आ, मतलब गुनगुना पानी, हल्का सा नॉर्मल, वो क्या कि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। और आपको बता दूं कि ये जो बोतल है, इस बोतल को आपको पूरा शेक करना है, हिला लेना है और इसके बाद आपको 10 एम एल मिक्स करना है और आपको खाने से 15 या 20 मिनट पहले इसको ले लेना है। इसके बाद आपको खाना है। और कुछ चीज़ें मैं आपको बता दूं कि आपको क्या-क्या ये आप मेडिसिन, ये अम्लपित्त मिश्रण जब आप लेते हो उस वक्त आपको कौन सी कौन सी चीज़ें नहीं खानी, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको ज़्यादा तला हुआ तेल, मतलब ऑयली आपको कम से कम खाना है, मतलब बंद ही करना ऐसा नहीं बोल रहे, कम से कम। और सबसे दूसरी बात, ये ऑयल आपके पेट में जाके एसिड पैदा करता है, जिन लोगों को एसिडिटी की प्रॉब्लम है उन लोगों को। और दूसरी बात, चाय, जो लोग चाय कॉफ़ी का सेवन करते हैं ये आपको बिल्कुल बंद करना चाहिए, क्योंकि दूध आपकी एसिडिटी की मात्रा बढ़ा देता है। तो दूध और दूध से बनी आइटम हर चीज़ आपको बंद करनी है। और सब्जी में कुछ हो गया, पत्ता पत्ता गोभी, फ्लावर, ये कुछ सब्जियां हैं जिससे भी आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम बढ़ जाए, क्योंकि ये एसिडिटी को बढ़ा देती है। ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखनी है खाने पीने में। और जब आप खाना खाते हो तो आप थोड़ा भूख से थोड़ा कम मात्रा में, मतलब दो निवाले कम खाओ, तो आपका पेट जो उसे प्रॉपर पचाएगा। और खाते वक्त आपको वही चीज़ है, जैसे आपने सुना होगा कि बत्तीस बत्तीस बार चबाओ फिर उसे निकलो, मतलब कि आपको इतना बारीकी से चबा कर खाना है ताकि खाना आधा तो अपने मुंह में ही पच जाए। क्योंकि आप जानते हो कि अपने मुंह में तो दांत होते हैं, लेकिन पेट के अंदर दांत नहीं होते। उसके अंदर जैसे छोटी आंत बड़ी आंत होती है, वो खाने को खिसकाती रहती है, तो आपका आधा खाना मुंह में ही पच जाना चाहिए, मतलब आपको वहाँ चबा के निगलना है। तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट ये प्रोवाइड करेगी अम्लपित्त मिश्रण। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। और ये अम्लपित्त मिश्रण में क्या-क्या चीज़ें होती है वो मैं आपको बता दूं। इस इसमें हरितकी, गुड़ूची जैसे बहुत सी आयुर्वेदिक औषधियाँ मिलाई गई है जो आपके बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। ये बिल्कुल आयुर्वेदिक है, आप निश्चिंत होकर ले सकते हैं। किसी भी डॉक्टर के प्रिस्क किसी भी डॉक्टर की सलाह के बिना भी आप अपने तरीके से भी ले सकते हैं। ये बिल्कुल आयुर्वेदिक है। और मैं आपको बता दूं, अम्लपित्त मिश्रण आप कहां से ख़रीद सकते हो। आप किसी भी आसपास के मेडिकल स्टोर से आप मांगोगे तो मिल जाएगा, dhootpapeshwar कंपनी का। अगर आपको नहीं मिलता है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक डाल देता हूँ, आप वहाँ पे जाके भी परचेस कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि आपको ये बहुत अच्छा बेहतरीन रिजल्ट आपको कब तक दे पाएगा, आपको इसका साठ दिन तक उपयोग करना है, साठ दिन तक आपको लेना है। वैसे आप सुबह शाम दो टाइम भी ले लो तब भी बहुत अच्छा रिजल्ट देगा ये। तो ये आपको संपूर्ण माहिती पर्याप्त मात्रा में दी गई है अम्लपित्त मिश्रण के बारे में। अगर कुछ चीज़ कुछ कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हो सके तो हम वैसे सभी लोगों का क्वेश्चन का आंसर देते हैं, आपका भी सवाल का जवाब हम ज़रूर देंगे। और कोई भी चीज़ छूट गई है वैसा तो नहीं है, संपूर्ण माहिती आपको प्रोवाइड कर दी गई है अम्लपित्त मिश्रण के बारे में, यानी कि एसिडिटी के बारे में। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको आपका सभी सवालों का जवाब मिल गए होंगे। और कुछ भी कन्फ्यूज़न रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें अम्लपित्त मिश्रण के बारे में। और पेट के रोगों की और भी बहुत सी सारी औषधियों के बारे में इसी चैनल पे बहुत से वीडियो अवेलेबल है, आप वहां पे जाके भी चेक कर सकते हैं। जैसे कि कुमारी आसव है, जैसे कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है, अभयारिष्ट है उनके लिए, कुछ लोगों को वीकनेस की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए बलारिष्ट है। जैसे बहुत से आयुर्वेदिक मेडिसिन के वीडियोस बनाए गए हैं, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.